नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखिए साथियों, हम आपको deledfirstsemester के लिए मैथ करा रहे थे, जिसमें आज आपका चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट होने वाला है। तो इससे पहले चैप्टर तीन तक हमने आपको ऑलरेडी करा दिए हैं, तो आप जाकर के सभी वीडियोस को सीरियल वाइज देख सकते हो। चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में आप जाएंगे तो वहाँ पे एक प्लेलिस्ट बनी मिल जाएगी आपको deledfirstsemester के नाम से। तो वहाँ पे जैसे ही उसको आप खोलेंगे तो आपको सभी वीडियोस सीरियल वाइज देखने के लिए मिल जाएंगी। ओके, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अगर चैनल पर नए हो तो ज़रूर से चैनल से जुड़े जाइएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए साथियों, आपका चैप्टर नंबर जो फोर है उसका नाम क्या है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। नाम है भिन्न की संकल्पना, यानी हम भिन्न के बारे में जानेंगे कि भिन्न क्या होती है और इसकी हम सभी संक्रियाएं सीखेंगे, गणित की सभी संक्रियाएं सीखेंगे। इसमें जो भिन्न की संक्रियाएं होंगी वो सभी हम सीखने वाले हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहली जो आपकी यहाँ पे परिभाषा दी गई है वो दी गई है आपको सिंपल fraction की, यानी कि आपकी साधारण भिन्न की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एन एम शर्मा जी हैं, उन्होंने ये चीज़ लिखी हुई है कि साधारण भिन्नें किस स्तर पर और किस प्रकार प्रारंभ की जाएं। यानी आपको यहाँ से क्या बनाना है, भूमिका बनानी है। तो किस स्तर पर आपको, यानी कि आप मान लीजिए क्लास के स्तर पर आप देख सकते हो कि वन, जैसे वन क्लास में आ गया बच्चा तब से सिखानी चाहिए, टू क्लास में आ गया तब से सिखानी चाहिए, थर्ड क्लास में या फोर्थ क्लास में, इस तरीके से आपको उसका स्तर पता होना चाहिए। और आपको इसके बारे में जब ये चीज़ पता होगी तभी आपको उस चीज़ को प्रारंभ करना चाहिए और किस तरीके से करना चाहिए, ये चीज़ यहाँ पे बताई गई है। तो देखिए, लेखक के विचार से भिन्न भिन्नों का शिक्षण, यानी भिन्नों के बारे में जो जानकारी है, शिक्षण है, उस पर समय, जो उस समय किया जा सकता है, यानी समय क्या निर्धारित हो सकता है, जिस समय बालक भाग देने की संक्रिया से यानी परिचित हो चुका हो, यानी भाग देना जानता हो बालक, तब हमें भिन्न से उसको इंट्रोड्यूस कराना चाहिए, भिन्न से उसकी हमें परिचय कराना चाहिए। उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए चार में यदि हम दो से भाग दें, यानी कि हम क्या करें, हम चार जो संख्या है उसमें अगर हम दो से भाग दें, ठीक है, ये कह रहा है चार में अगर दो से भाग दें तो हमें भागफल कितना प्राप्त होता है, दो प्राप्त होता है, क्योंकि दो दूनी कितना होता है, चार होता है, तो चार ये आपका इस तरीके से कट जाता है, तो यानी कितना, तो आपका भागफल कितना आ गया, दो आ गया। तो ये चीज़ सिंपली जब वो भाग देना सीख जाए तो इस तरीके से मतलब उसको भाग दिलाना चाहिए, ठीक है, जाना सीख जाएगा। फिर उसको हमें fraction से इंट्रोड्यूस कराना चाहिए। तो fraction में देखेंगे क्या, तो किस तरीके क्वेश्चंस उसके करेंगे। तो देखिए, अथवा यूं कहिए कि हम यहाँ पे देख सकते हैं कि दो जो है वो चार में दो बार आया है, यानी चार को अगर आप करोगे तो दो प्लस दो, इस तरीके से देख सकते हो, दो एक बार और दो बार कितने बार आया हुआ है, दो, तो दो आपका दो बार आया हुआ है चार में। किंतु अगर मैं यहीं पे एक क्वेश्चन करूं कि एक में दो से भाग देने पर, एक में क्या करा, दो से भाग दिया, भाग दिया जाए तो भागफल कितना प्राप्त होगा? तो यहाँ पर आपको भागफल बताना है कितना प्राप्त होगा। इस प्रश्न का उत्तर कक्षा तीन की कक्षा में जो बच्चा पढ़ रहे हैं, यानी जो बच्चा पढ़ रहा है वो यहाँ पे थोड़ा मतलब मुश्किल महसूस करेगा, इस, इस सवाल में कठिनाई महसूस करेगा। यद्यपि पहले प्रश्न का उत्तर दे सकता है, यानी पहले प्रश्न का तो आराम से दे लेगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो हमने दो से भाग दिलवाया, चार में आराम से दे लेगा, ठीक है, क्योंकि वो भाग के बारे में जान चुका है। इसका यही कारण है कि अभी तक ऐसे अंक का ज्ञान नहीं है जिसे दो से गुणा करने पर गुणनफल आपको एक मिल जाए। जैसे अगर इसी मान लो एक, एक बट्टा दो है और इसमें अगर दो से हम मल्टीपल कर दें, दो से दो कट जाएगा, बराबर में क्या मिलेगा हमको वन। तो इसका उसे अभी ज्ञान नहीं है। तो यहीं से आपकी जो fraction होती है उसकी भूमिका स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पे देखिएगा किस तरीके से उसको आप समझाएंगे। तो एक देखिए पहला नंबर पॉइंट, यदि किसी वस्तु के दो बराबर भाग किए जाएं, यानी दो भागों में कोई वस्तु बांट दी जाए, तो प्रत्येक भाग को आधा भाग कहते हैं या आध भाग कहते हैं, मतलब आधा भाग उसके बारे में बात करेंगे। तो आधे भाग को एक बट्टे दो लिखते हैं तथा एक बट्टे दो पढ़ते हैं। इस तरीके से एक बट्टे दो लिखा हुआ है तो इसे ही एक बट्टे दो के रूप में ही पढ़ते हैं। जैसे कि यहाँ आप सर्कल देख सकते हो, इस सर्कल को इन्होंने दो भागों में बांट दिया है, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला, देख रहे हो, ठीक है। तो इस तरीके से इसे हम क्या पढ़ेंगे, एक बट्टे दो लिखेंगे और इसे पढ़ेंगे तो एक बट्टे दो, इस तरीके से हमको पढ़ना होगा, ठीक है। ये अब fraction से आपका आ, मतलब इंट्रोडक्शन कराया जा रहा है। ऐसे मान लीजिए कि एक पिज्जा है, पिज्जा के आपने क्या करे हैं, दो भागों को, दो भागों में पिज्जा को बांट दिया है, दो भागों में बांट दिया है। अब आपसे पूछे कि जो हम एक भाग दूसरे पर्सन को दे रहे हैं उसे हम किस तरीके से लिखेंगे, तो एक बट्टे दो में लिखेंगे, समझ रहे हो, ठीक है। इसी तरीके से दूसरा देखिएगा, दूसरे में कह रहा है कि इसमें यदि किसी वस्तु के तीन बराबर भाग कर दिए जाएं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूरा पिज्जा है और पिज्जे को हमने तीन भागों में बांट दिया, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये तीन आपके भाग, एक दो तीन, ये तीन भाग बराबर बांट दिए। तो यहाँ पर हम जब इसे लिखेंगे तो यहाँ लिखेंगे एक तिहाई भाग, यानी एक तिहाई भाग हो गया ये किसका, यानी तीन का एक तिहाई भाग हो गया ये। एक तिहाई भाग अगर एक fraction रखोगे ना, जैसे एक पूछोगे एक पार्ट को, तो एक पार्ट एक बट्टे तीन होगा, मतलब जैसे एक तिहाई बोलेंगे, और लिखने का भी यही तरीका है, एक बट्टे तीन ही लिखना है। और इसे वैसे भी आपको एक बट्टे तीन हिंदी में भी दिखाना है, इस तरीके से ही पढ़ा भी जाता है इसको, ठीक है। अब आगे देखते हैं चार, मतलब पॉइंट नंबर तीन। तो पॉइंट नंबर तीन में देखिएगा कह रहा है कि यदि किसी वस्तु के चार बराबर भाग किए जाएं तो एक भाग को हम क्या बोलेंगे, तो एक भाग, एक भाग को हम एक बट्टे चार बोलेंगे, क्योंकि हमने इसके चार भाग कर दिए हैं, आप देख सकते हो ना। तो इसको चार भागों में बांट दिया, तो टोटल नंबर ऑफ यहाँ पे जो पता होता है, यानी कुल कितना है, और उसको हमने मतलब यहाँ पे देख सकते हो एक, एक पार्ट हमने लिया हुआ है इसका, और टोटल चार था, तो यहाँ इसे एक बट्टे चार ही पढ़ेंगे इसको, ठीक है।
ओके, समझ गए? तो भिन्न का यही कॉन्सेप्ट है आपका। अगले वीडियो से आपको भिन्न के बारे में पूरा यहाँ पे कॉन्सेप्ट सभी दिए जाएँगे, आपको सब कुछ बताया जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा तो ज़रूर से अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। और नेक्स्ट वीडियो आपको शाम को सात बजे हर मॉर्निंग में आपको वीडियो मिलती है, तो आप ज़रूर से देख लीजिएगा करिए और वीडियो को ज़रूर से लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और आपको वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर से कमेंट भी करिएगा। Okay, thank you.